ओके, सो आज हम बात करने वाले हैं constructor in java के बारे में। Basically the most awaited topic आ गया है एंड uh, ये एक ऐसी चीज़ है जो कि लाइक आपका ना oops में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। एंड काफ़ी लोग इससे कंफ्यूज करते हैं कि एक्चुअल में constructor होता क्या है। Constructor को काफ़ी लोग तो समझ ही नहीं पाते काफ़ी टाइम तक कि यार constructor होता क्या है और मैं यूज़ कहाँ करूँ इसको, ठीक है, और कैसे यूज़ करना है, ये सब चीज़ें। सो बेसिकली वो चीज़ें मैं आपको इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि what is constructor, how to use constructor and how many types of constructor are there. ठीक है, कोड भी करेंगे एंड हम लोग जो है uh, समझेंगे भी कि एक्चुअल में होता क्या है। तो देखो, सबसे पहले बात करें अगर हम constructor की, तो constructor देखो जैसा इसका नाम है वैसा इसका काम है, नाम इक्वल्स टू काम। ओके, अब देखो constructor, constructor का मतलब है किसी चीज को कंस्ट्रक्ट करना, एक ऐसी चीज जो किसी दूसरी चीज को कंस्ट्रक्ट करे वो constructor होता है। Basically someone who construct someone is called as constructor. Okay, अब देखो अगर हम बात करें कि एक्चुअल में, देखो लेमैन लैंग्वेज में बात करते हैं कि एक्चुअल में constructor क्या होता है, तो constructor बेसिकली मान के चलो एक क्लास है, class A B C, and इस क्लास के अंदर कुछ डेटा पड़ा हुआ है, और अगर मैं इसी क्लास के नाम से, इसी क्लास के नाम से एक फंक्शन बना देता हूं ए बी सी, ठीक है, तो ये constructor है। ठीक है, अच्छा अब दूसरी चीज, इस क्लास का जब ऑब्जेक्ट बनता है किसी दूसरी जगह पे जहां पे आप इसको यूज कर रहे हो, जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास एक मेन मेथड है एंड इस मेन मेथड के अंदर मैं इस ए बी सी क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाता हूं, A B C O B J equals to new A B C. Okay, तो ये जो लाइन होती थी, इस लाइन का एक बार और मतलब समझ लेते हैं थोड़ा सा अच्छे से कि यार एक्चुअल में ये लाइन जो थी इसका क्या मतलब था। तो देखो ए बी सी ये था हमारा क्लास नेम, ओ बी जे ये था हमारा वेरिएबल का नाम है, फिर ऑब्जेक्ट का नाम O B J object name, new keyword था एक जिसकी हेल्प से मेमोरी एलोकेशन कर रहे थे। और ये क्या हो रहा था, ये यार ऐसे तो कुछ हमने फंक्शंस को कॉल लगते हुए देखी है भाई कि लाइक जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक फंक्शन बनाया है स्टैटिक वॉइड फन, तो ऐसे तो मैंने कुछ फंक्शन को कॉल लगती हुई देखी है। तो एक्चुअल में ये भी तो एक स्पेशल टाइप का फंक्शन या स्पेशल टाइप का मेथड ही है जो कि क्लास के नाम पे है और जैसे ही ऑब्जेक्ट बन रहा है वो ऑटोमेटिकली रन हो जा रहा है। मतलब फंक्शन जब आप क्रिएट करते हो तो जब आप उसको फंक्शन को यूज करना होता है तो आपको फंक्शन जो है उसको डिक्लेयर करना पड़ता है या फिर आपको उस फंक्शन को जो है उसका नाम लिख के कॉल करना पड़ता है। ठीक है, लेकिन constructor is a special type of function और अ स्पेशल टाइप ऑफ मेथड जो जैसे ही आप ऑब्जेक्ट बनाते हो तो वो रन कर जाता है, उसके लिए आपको अलग से किसी भी मेथड को कॉल लगाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, मतलब तो मेरा यहाँ पे फंक्शन Constructor का नाम क्या, मेरे Constructor का नाम था एबीसी, जो कि मेरे क्लास का नाम है। ये ध्यान रखना कि constructor name is always as same as the class name, ठीक है, तभी Constructor को कॉल लगेगी। अब बात करते हैं कि ये जो Constructor, इसको हम बेसिकली इनिशियलाइजर भी बोलते हैं। ये क्या करता है, ये वैल्यूज को इनिशियलाइज करने के काम आता है। देखो कैसे काम आता है, थोड़ा सा करके दिखाता हूं कि एक्चुअल में होता क्या है। मान के चलो मेरे पास ना एक, ये समझो एक प्रोग्राम है और मेरे को ना एक स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम बनाना है जिसमें मेरे पास एक स्टूडेंट होगा, उसकी मैं क्या क्या स्टोर करा रहा हूँ, आईडी, एज, अभी ये दो कर लेते हैं सिंप्लिसिटी के लिए, ठीक है। और मैं क्या करता हूँ, मेरी जो क्लास है इसके अंदर मैं फटाफट इंट आईडी करके एक वेरिएबल बना लेता हूँ और इंट एज करके एक वेरिएबल बना लेता हूँ। भाई मैं चाहता हूँ कि मैं ये जो आईडी और एज है इसको डायरेक्टली पास कर दूं और फटाफट जो भी वैल्यू आए वो आईडी में स्टोर हो जाए, आईडी की वैल्यू, और एज की वैल्यू एज में स्टोर हो जाए। तो ये कैसे होगा, मैं क्या करूंगा, मैं एक Constructor बनाऊंगा एबीसी। अभी लास्ट वीडियो में ना हमने ATM Machine का प्रोजेक्ट बनाया था, उसमें हमने एक फंक्शन लिखा था चेक पिन। तो जनरली हमें क्या करना था, बेसिकली लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको कहा था कि जब भी मेरा यूजर इस क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाए उसको चेक पिन ऑटोमेटिकली कॉल लग जाना चाहिए, ठीक है। तो मैं कहना क्या चाह रहा था कि मैं चेक पिन का जो कोड है वो अपने Constructor के अंदर लिखूं, सो that जैसे ही जैसे ही मेरा जो ऑब्जेक्ट बने मेरा चेक पिन का कोड रन हो जाए, मेरे को अलग से चेक पिन फंक्शन बना के और उसको कॉल करने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। मैं ये कहना चाह रहा था, मैं बेसिकली कहना चाह रहा था कि हम Constructor बना के भी ये काम कर सकते हैं। तो देखो अभी ये अभी हमारी बात हुई कि मैंने आईडी और एज जो है दो वेरिएबल्स बना लिए। अब ये दो वेरिएबल्स बनाने के बाद मैं क्या करने वाला हूं, मैं Constructor बनाऊंगा इस स्टूडेंट क्लास का, ठीक है। मैंने लिखा स्टूडेंट, जो मेरी क्लास का नाम है सेम मेरे Constructor का नाम होगा, और मैं इसमें दो वेरिएबल्स ले लेता हूं, ठीक है, दो वेरिएबल्स ले लेता हूं, इंट आईडी और इंट एज। ये क्या है, ये कहीं नीचे से वैल्यूज आ रही होंगी, मतलब जहां पे भी हम इसको यूज कर रहे हैं, ये हटा देना, ठीक है। अब देखो ये जो आईडी है ये जानी है इस आईडी के अंदर, ठीक है, इस आईडी के अंदर जानी है, ठीक है। तो यहां पे मैंने Constructor बनाया था एबीसी। अब देखो यहां पे इस एबीसी के अंदर मैं क्या करता हूं, वैल्यूज ले लेता हूं, यही स्टूडेंट वाला ही system, int ID int age, ठीक है। ये मेरी क्लास का नाम है, ये मेरे Constructor का नाम है। एंड अब मैं क्या करने वाला हूं, जो भी आईडी नीचे से आ रही होगी, जो भी एज नीचे से आ रही होगी, वो एज और आईडी इस एज और आईडी को जो है असाइन हो जाएगी। तो सिंपल मैं लिखूंगा this dot ID equals to ID and this dot age equals to age. ये लाइन में दिस का क्या मतलब है? दिस एक पर्टिकुलरली कीवर्ड होता है जो कि वैल्यूज असाइन करने के काम आता है। तो ये अच्छा, यहाँ पे दोनों जगह आईडी है, कौन सा आईडी कौन सा है ये आपको बता देता हूँ फटाफट। ये वाला जो आईडी है, ये वाला जो आईडी है, ये है ये वाला दिस डॉट आईडी, और ये जो आईडी है ये है ये वाला जो वैल्यू नीचे फंक्शन से, आ, नीचे जिस भी फंक्शन में आपने कॉल करा है उससे आ रही है, ठीक है। तो ये समझ आया। हमने सिंपली करा क्या है, हमने Constructor बनाया है जिसमें हमने दो पैरामीटर पास करे हैं, आईडी और एज, और उन दो पैरामीटर से जो वैल्यू आ रही है नीचे मेन मेथड से या जहां से भी हम उसको यूज कर रहे हैं वहां से हमने वो वैल्यूज इन दो वेरिएबल्स को असाइन कर दी। ये हमने अभी तक करा है, ठीक है। ऐसे काम करता है Constructor. मतलब नीचे जब मैं जाऊंगा तो सिंपल मेरे को एक ये लाइन लिखनी है, A B C O B, A B C O B J equals to new A B C, और कुछ भी इनिशियलाइज करने के लिए, कुछ भी करने के लिए मेरे को कोई भी वैल्यू लिखने की, अलग से कोई फंक्शन बनाने की जरूरत नहीं है। जैसे ही ये ऑब्जेक्ट पास होगा बस यहाँ पे मेरे को वैल्यूज पास कर देनी है। मान के चलो आईडी है 5 और एज है 19, तो फाइव कोमा नाइनटीन मैं पास कर दूंगा एंड दैट्स इट, मेरा काम हो गया। अब इसको कोड पे देखते हैं, कोड करके देखते हैं कि कैसे Constructor काम करता है बेसिकली। फिर हम बात करेंगे types of constructor के बारे में, default और Parameterized Constructors के बारे में, ठीक है। ओके, सो ये मेरी क्लास है कुछ Constructor डेमो करके, एंड मैं यहाँ पे एक मेन मेथड बना लेता हूँ फटाफट। ओके, तो देखो ये मेरी क्लास हो गई, ये मेरा मेन मेथड हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, मैं क्लास बनाता हूँ अलग से जिसका नाम होगा स्टूडेंट्स। ओके, ये क्लास बन गई। अब इस क्लास के अंदर मैं एक कोई आईडी ले लेता हूँ, आईडी और इंट एज, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, Constructor बनाता हूँ स्टूडेंट्स। आपको ये चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है कि Constructor का नाम और क्लास का नाम सेम होता है। स्टूडेंट्स करके मैंने Constructor बनाया, यानी एक मेथड बनाया जिसका नाम था क्लास का नाम, जिसका फाइनली मीनिंग हुआ Constructor, ठीक है। और इसके अंदर मैंने इनिशियलाइज कर दिया this dot I D equals to I D and this dot age equals to age. Okay, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और ट्राई करते हैं। मैं यहाँ पे एक मैसेज भी प्रिंट करता हूँ, हेलो वर्ल्ड, सो दैट मेरे को कंसोल पे कुछ दिखे यार कि हाँ हमारा Constructor काम कर रहा है। अब मेरे को कुछ नहीं करना है, मेरे को सिंपल नीचे आके स्टूडेंट क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाना है, ठीक है। Students OBJ equals to new students, and यहाँ पे मेरे को सिर्फ ये वैल्यूज पास कर देनी है। ओके, यहाँ पे हमने वेरिएबल्स नहीं लिए, int I D comma int age. Okay, ये पैरामीटर्स मेरे को पास करने हैं। मान के चलो मेरी आईडी है 5 एंड मेरी एज है 19, एंड यहाँ पे मैं इसको देखो, अब मैं इसको, इस फंक्शन को कॉल नहीं लगा रहा अलग से कहीं से भी, ठीक है। मैं सिर्फ क्या करूंगा, इस प्रोग्राम को रन करूंगा।
सी मेरा जो फाइनल आउटपुट आया वो आया है हेलो वर्ल्ड। समझ आया? तो हुआ क्या है, जैसे ही मैंने ये लाइन लिखी, इसको मिनिमाइज करते हैं, जैसे ही मैंने ये लाइन लिखी मतलब जैसे ही मैंने स्टूडेंट्स क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाया तो मेरे को डायरेक्ट अलग से Constructor को कॉल लगाने की जरूरत नहीं पड़ी, स्टूडेंट्स मेथड को अलग से कॉल लगाने की जरूरत नहीं पड़ी। ऑब्जेक्ट बनते ही मेरा Constructor कॉल हुआ और Constructor के अंदर जितना भी कोड लिखा हुआ था वो सारा एग्जीक्यूट हो गया। ओके, इतना काम आता है Constructor, ये काम करता है Constructor. अगर आप चाहते हो कि आपका कोई पीस ऑफ कोड ऐसा हो जो कि जैसे ही ऑब्जेक्ट बने एकदम रन हो जाए, जैसे फॉर एग्जांपल आप कोई लॉगिन या फिर आप कोई लॉगिन पेज बना रहे हो या फिर आप कोई वेबसाइट बना रहे हो जिसमें आपको लॉगिन पेज की जरूरत है और आप चाहते हो कि कस्टमर या फिर यूजर जैसे उस वेबसाइट पेज पे लैंड करे सबसे पहले उसे लॉगिन करने के लिए बोला जाए, तो in that case login page एक ऐसा पीस ऑफ कोड है जो कि आप तब रन करना चाहते हो जैसे ही कस्टमर आए, यानी जैसे ही ऑब्जेक्ट बने वैसे ही एकदम से उसको तुरंत लॉगिन करने के लिए बोला जाए। तो उस टाइप का कोड जो है वो Constructor के अंदर लिखा जाता है जब आप कुछ इस टाइप की फंक्शनैलिटी चाहते हो कि आपका कोई पीस ऑफ कोड, कोई सर्टेन पीस ऑफ कोड जैसे ही प्रोग्राम रन हो एकदम से रन हो जाए, आपको अलग से कोई फंक्शन कॉल लगाने की जरूरत ना पड़े। समझ आया? ओके, सो अब बात करते हैं हम default constructor and parameterized constructor के बारे में। तो Constructor कितने टाइप के होते हैं और क्या-क्या होते हैं वो बात कर लेते हैं। सी नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। देखो types of constructor. अब देखो हमारे पास बेसिकली दो टाइप्स के Constructor होते हैं, default constructor and parameterized constructor. Okay, अब इनमें डिफरेंस क्या होता है एंड किसका काम क्या होता है वो जान लेते हैं। तो जनरली default constructor की जब हम बात करते हैं और Parameterized Constructor की बात करते हैं तो हमें सबसे पहले इनकी डेफिनेशन जाननी है। Default Parameterized Constructor क्या होता है? एक ऐसा Constructor जिसमें पैरामीटर्स पास होते हैं, वो Parameterized Constructor हो गया। जैसा कि हमने अभी एक एग्जांपल देखा, हमने स्टूडेंट्स क्लास का एक फंक्शन बनाया था, स्टूडेंट क्लास का एक Constructor बनाया था और इसमें हमने पैरामीटर्स पास किए थे, इंट नेम या फिर सॉरी इंट आपका रोल नंबर या आईडी, जो भी आप देना चाहते हो, int ID and int age. ठीक है, ये आपका एक Parameterized Constructor हो गया। और जब नीचे मेन मेथड में कॉल लगेगी या फिर नीचे मेन मेथड में जब ऑब्जेक्ट बनेगा तो आपका जो है वहां पे आप पैरामीटर्स या आर्ग्यूमेंट्स पास करोगे। ठीक है, default constructor की बात करें तो default constructor is a type of constructor जो आपका ऑब्जेक्ट बनाते ही कॉल हो जाएगा अगर आपने आर्ग्यूमेंट्स पास नहीं करे हैं। लाइक like आपका अभी तक हमेशा होते आ रहा था कि जैसे ही आप एक ऑब्जेक्ट बना देते, मान के चलो क्लास का नाम है A B C, A B C O B J equals to new A B C ये हुआ आपका default constructor. कौन सा constructor हुआ ये आपका? Default constructor. ओके, अब बात करते हैं दोनों की फंक्शनैलिटी के बारे में, दोनों की फंक्शनैलिटी क्या होती है और कैसे दोनों को यूज करना चाहिए। तो जब हमें वेरिएबल इनिशियलाइजेशन करना हो, लाइक जैसे हमने अभी देखा कि लाइक नीचे से कोई वैल्यू आ रही है एंड वो वैल्यू आप किसी पर्टिकुलर वेरिएबल में स्टोर करा दे रहे हो जो कि क्लास के अंदर पड़ा हुआ है, किसी पर्टिकुलर डेटा मेंबर में स्टोर करा दे रहे हो। जब हमें वेरिएबल इनिशियलाइजेशन करना हो then we will use parameterized constructor, else we will use default constructor. Depends on our use cases. हमारा यूज केस क्या है उस बेसिस पे हम types of constructor use करेंगे। अब देखो डिफरेंस क्या है। अच्छा, कॉल कैसे लगेगी? मान के चलो एक क्लास है और उस क्लास के अंदर दोनों टाइप के constructor एग्जिस्ट करते हैं, default भी एग्जिस्ट करता है एंड आपका पैरामीटराइज्ड भी एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो कॉल किसको कैसे लगेगी वो जान लेते हैं। देखो चलते हैं अपना आईडी की तरफ। ओके, सो ये मेरी क्लास है, इसी एग्जांपल को लेते हैं। ये क्लास है स्टूडेंट्स करके, ये मेरे पास दो डेटा मेंबर्स है, इंट एज और इंट आईडी, और इसका मैं यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। जो मैसेज ये प्रिंट कर रहा है ये प्रिंट करेगा Parameterized Constructor. ओके, ये प्रिंट करेगा Parameterized Constructor, और एक मैं default constructor बना लेता हूँ स्टूडेंट्स, एंड default constructor में कोई आर्ग्यूमेंट पास नहीं होता और मैं यहाँ पे प्रिंट करता हूँ default constructor. ओके, अब देखते हैं कौन सा रन होता है। अच्छा, पहले मैं क्या करता हूँ, पहले मैं इसको ब्लैंक छोड़ देता हूँ, ठीक है। अब देखते हैं क्या होता है। Run constructor demo dot main, see default constructor run हुआ है, default constructor रन हुआ है। अब जैसे ही मैं इसमें आर्ग्यूमेंट्स पास करूंगा, जैसे ही मैं इसमें आर्ग्यूमेंट्स पास कर दूंगा, मान के चलो मेरी आईडी है 5 और मेरी एज है 19, अब देखना कौन सा constructor, कौन सा constructor रन होगा। सी, अब रन हुआ है Parameterized Constructor. तो आप इस तरीके से बेस्ड ऑन द पैरामीटर्स आप constructors को कॉल लगा सकते हो। अच्छा, एक चीज और देखते हैं, हमारे पास मल्टीपल types of constructor भी हो सकते हैं लेकिन एग्जैक्ट सेम नहीं होने चाहिए, ठीक है। मतलब मेरे कहने का मतलब है कि आपने स्टूडेंट्स नाम के दो Parameterized Constructor बना दिए जो नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स भी सेम ले रहे हैं, वो तो कोई सेंस ही नहीं बनी ना। अब देखो मैं क्या करता हूँ, मैं एक स्टूडेंट्स नाम का एक और constructor बनाता हूँ, ठीक है, सॉरी, और इसमें मैं तीन आर्ग्यूमेंट्स लेता हूँ, इंट आईडी, स्ट्रिंग नेम और इंट एज, और मैं इसमें पास करता हूँ Parameterized Constructor 2। ओके, अब मैं नीचे तीन आर्ग्यूमेंट्स पास करता हूँ, सिंपल, कुछ नहीं करना है।
ओके, अब देखो कौन सा रन होगा। सी, अब रन हुआ है Parameterized Constructor 2, ये रहा। तो इस तरीके से based on number of arguments आप डिफरेंट आप डिफरेंट Constructors बना सकते हो अपने कोड के अंदर एंड उनको कॉल लगा सकते हो based on the number of arguments, ठीक है। और इस तरीके से आपका default और आपका Parameterized Constructor काम करता है। एंड पीछे हमने ATM Machine का कोड पढ़ा था, हमने एक प्रोजेक्ट बनाया था ATM Machine. अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो जाके देख लेना जरूर, क्योंकि उस वीडियो के अंदर हमने Classes एंड Objects को थोरोली हर एक कॉन्सेप्ट को जो अभी तक हमने पढ़ा है अच्छे से कवर करा था, अच्छे से यूज करा था एक प्रोजेक्ट के अंदर। और ये कॉन्सेप्ट मैं चाहता हूं कि अगर आपने वो वीडियो देखा है, the students और the person who have seen this video, who have seen that video particularly, I want कि आप जाएं Constructor का यूज करें और जो उस वीडियो के अंदर चेक पिन मेथड है, जो उस वीडियो के अंदर चेक पिन मेथड है उसको हटा के वो जो चेक पिन के अंदर का कोड है वो आप Constructor में डाल दें। सिर्फ इतना करना है, सिर्फ इतना करना है, ठीक है। और चेक करें कि एक्चुअल में कैसे वो काम कर रहा है, ठीक है। तो इतना हम लोगों ने जान लिया कि what is constructor, how many types of constructors are there, what is default constructor, what is parameterized constructor, and हमने जान लिया कि कैसे इनको क्रिएट करना है एंड कैसे इनको कॉल लगाना है, ठीक है। Constructor इतना ही था। एंड इसके बाद कौन सा Constructor कब कॉल होगा, अच्छा थोड़ा सा और पुश करता हूँ इस कॉन्सेप्ट को जिससे आपको इसका और थोड़ा सा जो है इंपॉर्टेंस समझ आए। जब हम जाएंगे इनहेरिटेंस पढ़ेंगे, जब हम इनहेरिटेंस पढ़ेंगे और एक क्लास दूसरी क्लास को इनहेरिट कर रही होगी, इन that case उनके Constructors भी होंगे और किस क्लास का Constructor कब रन होगा ये भी डिपेंड करता है हम क्या कंडीशन वहां पे लगाते हैं, हम किस क्लास का Constructor रन करना चाहते हैं। ये खैर इनहेरिटेंस वाली वीडियो में देखेंगे, अभी इस पे डिस्कस करने का कोई फायदा नहीं है। मैं आपको एक रफ आइडिया देना चाह रहा था कि Constructor का यूज वहां भी आएगा, ऐसा कुछ नहीं है कि Constructor को आप ऐसे ही छोड़ दो। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है यार, जब oops में कोड करोगे ना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मतलब ये आपको एक ऐसा फंक्शन, सोचो ना, एक ऐसा फंक्शन जो आपको ऐसी फंक्शनैलिटी प्रोवाइड कर रहा है कि आपको अलग से उसको कॉल लगाने की जरूरत नहीं है। आप बस आर्ग्यूमेंट पास करो एंड बूम, आपका कुछ certain piece of code run हो गया, जैसे ही ऑब्जेक्ट बना तुरंत, आपको कुछ भी अलग से करने की जरूरत नहीं पड़ी। तो ये बहुत सही चीज़ है। तो कुछ केसेस में अभी शायद आपको ये समझना आ रहा हो कि भाई कहाँ Constructor है यूज़ करूँ मैं, कहाँ पे यूज़ होगा, लेकिन जब धीरे धीरे आप प्रोग्रामिंग अच्छा करते जाओगे, आप चीज़ों को डेवलप करने की तरफ बढ़ोगे, तब आपको समझ आएगा अच्छा यार यहाँ पे मैं Constructor भी यूज़ कर सकता हूँ एंड वहाँ पे Constructor आपके लिए आशीर्वाद साबित होगा, ठीक है। तो I hope आपको Constructor अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये था हमारा आज का video. Thank you so much for watching. Video अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बने रहिए हमारे साथ ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए।